नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए एक लंबा उपन्यास जिसकी लेखिका हैं आशापूर्णा देवी। उपन्यास का नाम है जीवन संध्या। उनकी गाड़ी जिस समय इनके दरवाजे पर आकर रुकी, उस समय तक शहर के इस मोहल्ले में दैनिक काम के पहिए ने पूरी रफ्तार से घूमना शुरू नहीं किया था। यहाँ तक कि सड़क भी नींद से उठकर जमाई लेती हुई सी लग रही थी। फुटपाथ पर जहाँ तहाँ भाग्यवानों के मकान के बाहर औने कोने में या तो किसी दुकान के साइन बोर्ड को सुरक्षित रखने के लिए बढ़ाए गए शेड के नीचे जो बेचारे गरीब गहरी नींद के गुलगुले बिछावन पर सोए हुए थे, उनकी गहरी नींद को तोड़ने के लिए उस समय तक रास्ते के हौस पाइप ने अभी मटमैला पानी उगलना नहीं शुरू किया था। यहाँ तक कि दुकानदारियों के भी दोनों दोनों पार्ट बंद आंखों की तरह मूंदे हुए थे और कोई कोई एक खोलकर ताक रहा था। उस समय अखबार वाले अपनी साइकिल की घंटी बजा बजाकर खास खास मकानों की खुली खिड़की या बरामदे में रोज का अखबार फेंक कर तेजी से भाग रहे थे। एक आध बोतल बंद दूध वाले भी अपनी साइकिल गाड़ी को ग्राहकों के दरवाजे पर रोक रोक कर सीटी बजाकर अपने अपने आने की सूचना देते हुए नजर आ रहे थे। दूध लेने के लिए बंद दरवाजों का एक पल्ला जरा सा खुलकर किसी का हाथ आगे बढ़ता और फिर दरवाजे के पीछे जाकर अदृश्य हो जाता। गति की तत्परता घर घर चौका बासन करने वाली नौकरियों नौकरानियों में ही नजर आ रही थी। इनकी संख्या कम नहीं थी। अभी भी वहां पर चारों तरफ काफी संख्या में झोपड़पट्टियां आबाद थी। उनके जल्दी ही वहां से उखाड़े जाने की अफवाह तो जरूर थी, लेकिन निश्चित तिथि कोई नहीं जानता था। कम से कम उन बस्तियों में रहने वालों को तो कोई फिक्र नहीं थी। जरा जरा सी बातों में परेशान होने की उनकी आदत ही खत्म हो गई थी। जानते थे वे कि होनी तो होकर रहेगी, इसलिए परम निर्लिप्त भाव से अपनी गृहस्थी जमाए हुए आखिरी समय तक वहां डटे रहने वाले थे। यह इलाका कुछ दिन पहले तक एक उपनगर के रूप में जाना जाता था। फिलहाल पूर्वार्ध के उप का गायब करके शहर ने इसे अपने पंजे में समेट लिया था। शहर ने इसे अपने कब्जे में जरूर कर लिया था, लेकिन वह पूरी तौर से अभी इसे अपने अनुरूप नहीं बना पाया था। मुख्य मार्ग से थोड़ा सा इधर उधर हटकर नल, सैनिटरी ड्रेन आदि का अभाव देखकर इस बात का सबूत मिल जाता था। इन लोगों का मकान खास सड़क पर ही था। मकान देखने में अच्छा ही लगता था और उसे देखकर बिल्कुल नया तो नहीं कहा जा सकता था, लेकिन बहुत पुराना भी नहीं था।
जिन दिनों यहाँ की ज़मीन पानी के भाव बिक रही थी, उन्हीं दिनों निरुपम, नीलांजन और इंद्रनील के पिता अनुपम मित्र ने यह ज़मीन खरीदी थी। इसके बाद यह ज़मीन अपने असली दाम पर आ गई थी। तब उन्हीं दिनों रिटायर्ड होने के बाद उन्होंने बड़े उत्साह से इस मकान को बनवाना शुरू किया था, लेकिन उन्हें मालूम नहीं था कि कहीं और भी उनके नाम से ज़मीन ली जा रही है और उसकी नोटिस अचानक मिली। बीवी बच्चों को साथ ले जाने की जगह नहीं थी, फलतः उन्हें अकेले ही जाना पड़ा। उन दिनों इस मकान की छत डाली जा रही थी। कुछ दिनों के लिए काम रुका अवश्य, किंतु फिर शुरू हुआ और एक दिन खत्म भी हो गया। सब कुछ अनुपम मित्र की योजना अनुसार ही हुआ, इससे कोई कसर नहीं छोड़ी गई। कमरों की दीवारों पर रंग रोगन हुआ, बाथरूम व मोज़ाइक का फर्श बना। सुचिंता मित्र का कहना था, जैसा उनके पति चाहते थे सब कुछ वैसा ही हो। सिर्फ गृह प्रवेश की रस्म ही अनुपम मित्र की योजना अनुसार नहीं निभाई गई। सुचिता मित्र बगैर किसी आडंबर के एक दिन अपने माल असबाब और तीनों बेटों के साथ अनुपम कुटीर में रहने चली आई थी। उनके आने के बाद काफ़ी तेज रफ्तार से आसपास के मकान खड़े होने लगे, जिनमें छोटे बड़े, दरमियाने, बहुत बड़े, चमकदार, साफ सुथरे, आधुनिक और अति आधुनिक सभी तरह के मकान शामिल थे। इन मकानों की रौनक के आगे अनुपम मित्र का मकान करीब करीब फीका ही पड़ गया, लेकिन इस फीकेपन का अनुपम कुटीर के वासियों पर कोई असर नहीं हुआ। वे लोग अपने जीवन के बंधे बंधाए ढर्रे में मस्त थे। अगर भाइयों में सबसे छोटा इंद्रनील बाहर से आकर कभी कहता कि उस कोने वाली ज़मीन पर एक और मकान बन रहा है, तो कौन बना रहा है या कैसा बन रहा है, इस तरह की बातें कहकर कोई बात आगे नहीं बढ़ाता। शायद कभी सुचिता कहती तो क्या ज़मीन ऐसे ही पड़ी रहेगी, या कभी नीलांजन कहता तुम सड़क पर घूम फिर कर क्या यही देखते रहते हो कि कौन क्या किसका क्या बन रहा है। निरुपम इतना भी नहीं कहता था। वह इसी तरफ की एक नई यूनिवर्सिटी में अध्यापन करता था। नीलांजन एमए पास करके साल भर भटकने के बाद वर्मा शैल में एक अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी जुटा ली थी। बस इंद्रनील ही अभी एमएससी कर रहा था। घर में अनुपम के ज़माने का एक नौकर था जो घर गृहस्थी का सारा भार संभाले हुए था। एक नौकरानी भी थी जो दो वक्त आकर छोटा मोटा काम करके चली जाती थी। चूँकि ये लोग शायद ही कभी किसी रिश्तेदार के यहाँ आते जाते थे, इसलिए इनके यहाँ भी नाते रिश्तेदार भी कभी कभार ही आया करते थे। मोहल्ले में भी किसी से जान पहचान नहीं थी। मोहल्ले में आए हुए एक आध नए लोग पड़ोसी होने के नाते धर्म और निभाने आते, पर यहाँ आकर संपर्क नहीं बना पाते। सुचिता और सुचिता तनया की निर्लिप्तता के कारण वे कमल पत्र से जल बिंदु की तरह ढुलक जाते। उनकी टैक्सी अगर दिन की भरपूर रोशनी में आकर उनके दरवाजे पर खड़ी होती तो जरूर अड़ोस पड़ोस की कौतूहली नजरें आपस में मुखातिब होकर पूछ बैठती, आखिर माजरा क्या है? इस अनुपम कुटीर में भला कौन आ सकता है? तब आने वाले को बिना एक नज़र देखे कोई भी अपनी खिड़की से नहीं हट पाता। लेकिन वह टैक्सी जब यहाँ आकर रुकी तब अधिकतर मकान नींद की खुमारी में डूबे हुए थे। थोड़ी बहुत हलचल थी भी तो वह घर के कुछ खास जगहों में, जैसे कि रसोई घर, भंडार घर, स्नान घर आदि, जैसा अनुपम कुटीर में था। हालांकि अनुपम कुटीर के काम का पहिया कभी भी तेज रफ्तार से नहीं घूमता था, ना उसकी घड़घड़ाहट से उस घर में रहने वाले चार सभ्य शांत लोगों की दिनचर्या में कोई बाधा ही पड़ती थी। लेकिन अनुपम के ज़माने में मामला बिल्कुल उल्टा था। वे खुद ही सारे समय गुलगपाड़ा मचाए रहते थे। रात के भोजन में अगर किसी दिन छप्पन व्यंजनों की सूची में कोई कमी रह जाती तो वे घर में महाभारत मचा देते थे। यार दोस्तों की नित्य की बैठकी के आयोजन में किसी दिन कोई त्रुटि रह जाने पर आसमान सर पर उठा लेते थे। साथ ही बातें तो इतनी अधिक करते थे कि घर के और चार प्राणियों की खामोशी का कोई दूसरा समझ ही नहीं पाता। खैर, एक दिन इसी सारे शोरगुल को अपने साथ लेकर उन्होंने किराए के मकान से सदैव के लिए विदा ले ली। अनुपम कुटीर हमेशा से खामोश था। यहाँ तक कि पुराने दिनों का नौकर सुबल, जो चौबीसों घंटे बाबू से डांट खाता रहता और चौबीसों घंटे घर के नौकर नौकरानियां ड्राइवर से झगड़ा करता फिरता था, वह भी आज खामोश और गूंगा हो गया था। सुबह उठकर वह बिना किसी आहट के झाड़ू बुहारी करता, दरवाजे का एक पल्ला खोलकर दूध की बोतल लेता, नौकरानी के आने पर उन दोनों पल्लों को बिल्कुल खोल देता। फिर रात की धुली पुची हुई रसोई पे चूल्हा गुलजार कर हाथ में थैला लेकर सब्जी खरीदने निकल जाता। खरीद फरोख्त के पैसे उसके पास ही रहते थे और उस उनके ख़त्म हो जाने पर वह फिर मांग लेता। उससे हिसाब किताब की बात भी कोई नहीं करता, उल्टे उसके हिसाब देने पर लोगों को कुड़न सी महसूस होने लगती। सुचिता बहुत सवेरे उठ जाती थी, उठकर सोने के कमरे से जुड़े नहान घर में चली जाती और नहाने से पहले वह कभी किसी से नहीं मिलती थी। नहाने घर में अनुपम मित्र की योजना के अनुसार तरह तरह की शौक की चीज़ें मौजूद थी। यही हाल सोने के कमरे का भी था। इन दोनों कमरों का इस्तेमाल सुचिता अकेले ही करती थी। सुचिता को देखकर ऐसा नहीं लगता था कि अपने मन में किसी तरह का हाहाकार सजोए हुए है और रोज की यह आराम तलबी उन्हें कचौटती थी, बल्कि उल्टे यही लगता कि वे हमेशा ऐसी ज़िंदगी जीने की अभ्यस्त रही हैं। नींद से उठकर इत्मीनान से एक घंटे तक अपनी देह को टब में डुबोकर नहाने के बाद दूध की तरह सफ़ेद थान और ब्लाउज पहनकर एक घंटे तक अपनी साफ सुथरी दोनों कलाइयों को गोद में रखकर चुपचाप आंखें बंद करके ध्यान समाप्त करने के बाद ही कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलती।
तब भी लड़कों की नींद टूटी या नहीं, इस बात से बिना जाने हुए वह मेज के पास जाकर वहां बैठकर अखबार के पन्ने पलटने लगती। उन्हें देखकर लगता था कि वे आजीवन ऐसी ही जिंदगी की अभ्यस्त रही हैं। अभी उस दिन तक तो सुचिता सुबह झटपट नहा धोकर हाथ में कंगन और चूड़ियां छनकाकर सब्जी काटती थी सब्जी काटती थी। घी, तेल, मसाले, गोश्त, मछली, दही लेकर रसोई में पसीने पसीने होती थी। हमेशा पैरों में आलता और माथे पर सिंदूर की बिंदियां रचाए रहती थी। लेकिन आज की सुचिता को देखकर ऐसा नहीं लगता कि अपने खाने और पहनने के बारे में अनुपम की नज़र समान रहती थी। सुचिता का चौड़े किनारे वाली साड़ी के अलावा और कोई दूसरी साड़ी पहनना अनुपम को पसंद नहीं था। अनुपम का शौक था कि उसके दैनिक उपभोग की सारी चीज़ों में विलासिता झलके। शायद विलासिता के इस शौक का बोझ ढहते रहने के कारण ही सुचिता इतनी विमुख हो गई कि उसके बेटे के भी माँ की ही आदत और रुचि उनसे मिल गई थी। सुचिता के अखबार पढ़ने बैठ जाने के बाद ही निरुपम, नीलांजन और इंद्रनील की नींद टूटती। उठने के बाद वे तीनों मेज के चारों ओर आकर बैठ जाते। सुबल चाय ले आता, सुचिता उसे कप में डालकर आगे बढ़ा देती। अपने बेटे से पूछती, एक और बिस्कुट लोगे? टोस्ट क्यों छोड़ दिया? चाय सारी की सारी पड़ी रह गई। जवाब होता, एक दे दो, मन नहीं है, चाय कड़ी लग रही है, इत्यादि। अखबार सभी पढ़ते थे, लेकिन उसकी खबरों को लेकर आपस में कभी बहस नहीं करते। नीचे की मंजिल में काम करते करते कभी कभार नौकरानी संध्या सुबल से पूछ बैठती, दोनों वक्त आती जाती हूँ, लेकिन कभी किसी की आवाज़ क्यों नहीं सुनाई पड़ती? सुबल थोड़े में कहता, इस मकान की खामोशी ने सबको निगल लिया। यह मकान पूरी तौर से गूंगा हो गया था। जिस समय उनकी गाड़ी वहां पर आकर रुकी, उस समय तक ना तो सुचिंता अपने कमरे से बाहर निकली थी और ना ही उनके बेटों की नींद टूटी थी। सुबल ने भी उसी समय दूध लेने के लिए दरवाजे का एक पल्ला खोला ही था। बोतल थमाकर दूध वाला तो चला गया, लेकिन सुबल नहीं लौट पाया। उसने देखा गाड़ी की महिला सवारी अपनी गर्दन बढ़ाकर इसी मकान के नेम प्लेट को देख रही है। यही है अनुपम कुटीर। निश्चिंत होकर वह गाड़ी से उतर गई और फिर गाड़ी में हाथ बढ़ाकर बोली, पिताजी उतर आओ। गाड़ी से एक प्रौढ़ सज्जन उतरे, थोड़े नाटे कद के, जिनके सिर के बीचों बीच खोल कर लाट थी। कनपटी के बाल धूसर हो रहे थे और जाने कैसी असहायता की छाप उनके चेहरे पर थी। साहब अस्वस्थ है यह तो सुबल समझ गया, लेकिन है कौन ये लोग, उसकी समझ में नहीं आया। इतने दिन काम करते हो गए, लेकिन पहले तो कभी नहीं, नहीं देखा। लड़की के दबंग स्वभाव को समझने में सुबल को कतई देने लगी, क्योंकि उसके बिना किसी संकोच के आदेशात्मक स्वर में सुबल से कहा, एक सूटकेस और बेडिंग है, उसे ले आओ। और दस रुपए का एक नोट उसकी ओर बढ़ाते हुए बोली, मीटर देखकर भाड़ा भी चुका देना, माँ जी तो अंदर ही होगी, है ना?
मुंह से कुछ न बोलकर सुबल ने स्वीकारात्मक भाव से सिर हिला दिया। लड़की अपने पिता का हाथ पकड़कर बिना किसी निर्देश के आगे बढ़ाई और सीढ़ी से चढ़कर ऊपर चली गई। अपने हाथ में सूटकेस और बेडिंग थाम सुबल चकित होकर उन्हें देखता रह गया। सीढ़ी से चढ़ते ही सामने मेज कुर्सियां नजर आई। इन्हीं पर सुचिता और उनके बेटे बैठकर चाय पाते पीते थे और अखबार पढ़ते थे। पिताजी, तुम यहीं बैठ जाओ, उसने बैठने का इशारा किया। उस व्यक्ति ने असहाय दृष्टि से देखकर कुछ संकोच पूर्वक कहा, देख लिया ना बेटी, यहाँ कोई नहीं है। जो यहाँ थे वे सब मर गए, फिर तुम मुझे लेकर यहाँ क्यों चली आई? अरे तुम भी कैसी बातें करते हो पिताजी, सुचिंता बुआ अभी जिंदा है। गलत गलत कह रही हो नीतू, उस व्यक्ति ने जिद भरे स्वर में कहा। कहीं कोई नहीं है, सब मर गए हैं। नीतू अथवा नीता ने अपनी बात पर बल देते हुए कहा, छी पिताजी, क्या ऐसी बातें कही जाती है? जरा बताना तो, ऐसी बातें सुनकर सुचिंता बुआ क्या सोचेगी? ऐ? कुछ सोचेगी? लगा जैसे वे डर गए हों। बिल्कुल, आखिर वे जीवित हैं और स्वस्थ हैं। अभी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि सुचिंता के कमरे का दरवाज़ा खुला, साथ ही इस गूंगे मकान का एक तीखा आंत्रनाद गूंज गया। कौन हो? मैं हूँ बुआ जी, नीता ने आगे बढ़कर चरण स्पर्श करते हुए कहा। आखिर हम हमें आपके पास आना पड़ ही गया। आना पड़ गया? मेरे पास आना पड़ गया? सुचिंता की आंखों में एक डर समा गया। आखिर क्यों? अरे वाह, क्या हमें नहीं आना चाहिए था? अचानक सुचिंता भी नीता के पिता की तरह ही असहाय दिखने लगी अथवा हतप्रभ हो गई थी शायद, इसलिए कुछ संकोच पूर्वक बोली, बिना कोई खबर दिए हुए यहाँ ही क्या? तुम्हारे तो कई नाते रिश्तेदार और भी इस शहर में रहते हैं। कोई जवाब देने के पहले ही नीता अचानक चौंक पड़ी। उसने अपनी पीठ पर मृदु कोमल भरा हाथ का स्पर्श महसूस किया। साथ ही उसने देखा, देख लिया नीतू, मैं झूठ नहीं कहता था, हमारा कोई नहीं है यहाँ, सब मर गए हैं। ओहो पिताजी, ऐसी बातें नहीं कहते। अभी सुचिंता बुआ जीवित है, स्वस्थ है और तुम्हारे सामने खड़ी है। मुझे बेवकूफ़ बना रही हो नीतू तुम। ये यह सुचिंता क्यों होने लगी? सुचिंता के पति के पास तो काफ़ी रुपए हैं और सुचिंता की देह पर ढेरों गहने भी रहते हैं। अरे उनके सारे गहने चोरी हो गए हैं। चोरी हो गए? वह थोड़े से परेशान लगे, लेकिन फिर नाराज होकर बोले, तो आखिर वह दोबारा खरीद क्यों नहीं देता? कैसा पति है वह? देंगे, जरूर देंगे, तुम तो आ ही गए हो ना, अब सब ठीक हो जाएगा। वाकई सब ठीक हो जाएगा? हाँ बिल्कुल। सुचिंता अपने दरवाजे से हटकर आगे बढ़ गई। अब तक वे दरवाजे के दोनों पल्लों को तुरंत बंद कर देने वाली मुद्रा में उन्हें दोनों हाथों से पकड़े हुए खड़ी थी। अनुपम कुटीर की हवा कुछ बोझिल हो उठी। बेहद धीमी आवाज में सुचिंता ने पूछा, कितने दिनों से यह हाल है?
कुछ ही दिन हुए धीरे धीरे करके नीता ने कातर होते हुए कहा, बुआ, मेरी थोड़ी मदद करनी होगी। मदद? तुम्हारी मदद करनी होगी? हाँ बुआ, पिताजी को स्वस्थ करने के लिए। सुचिंता ने असहायता भरे स्वर में कहा, लेकिन मेरे बेटे क्या सोचेंगे? यह कोई प्रश्न नहीं था, यह सिर्फ आत्मजिज्ञासा थी। हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन नीता के स्वर में इतना आत्मविश्वास किस बात का था? क्या नीता ने सुचिंता के बेटों के बारे में नहीं सोचा था? उनके विरोध को क्या नीता संभाल सकेगी? तुम लोग आपस में फुसफुसाकर कैसी बातें कर रहे हो? गंजे सिर वाला व्यक्ति ने पूछा। कुछ नहीं पिताजी, बुआ पूछ रही है तुम नाश्ते में क्या लेते हो। पूछ रही है? क्या? क्या सुचिंता को मालूम नहीं है? यह तो पुरानी बात हो गई ना पिताजी। क्या अब तुम डॉक्टर की राय के अनुसार नहीं चलते? अरे हाँ हाँ हाँ। वे अपने सफ़ेद दांतों को झलकलाकर हंसने लगे। देख लिया सुचिंता, मैं भी कितना भुलक्कड़ हो गया हूँ। लेकिन क्या तुम वाकई सुचिंता हो? पहले वाली सुचिंता? सुचिंता तो आभूषणों से लदी रहती थी। अब तक सुचिंता के तीनों बेटों की भी आंखें खुल चुकी थी। अपने अपने कमरों के दरवाजों के पर्दों को सरकाकर वे सब चकित होकर खड़े हुए थे। यह जरूर था कि सुचिंता की तरह वे सभी कौन कहकर चीख नहीं पड़े थे। उन्हें देखकर सिर्फ यही लगता था कि वे सब जैसे अपने अपने कमरों से बाहर निकलना भूल गए हों और चकित होकर सोच रहे हों, ये कौन है, ये कब आए। लेकिन यहाँ आने की बात क्या उनमें से किसी को मालूम थी? इन वृद्ध सज्जन क्या क्या कभी उन लोगों ने पहले कभी देखा था? लगता तो है वही जब एक बार दिल्ली या आगरा में कहीं घूमने गए थे। हाँ याद आया, दिल्ली में ही कहीं घूमने जाते हुए सुचिंता अचानक ठिठक गई थी। सामने से आने वाले सज्जन को देखकर वे कौन कहकर चीख पड़ी थी। ठिठक तो सज्जन भी गए थे, साथ ही उनके चेहरे पर भी बेचारगी का भाव फूट पड़ा था। क्या यह वही सज्जन है या सिर्फ भाव साम्य है? शायद शायद यही होगा। लेकिन उसके बाद जाने क्या हुआ ठीक से याद नहीं। शायद अनुपम शोर मचाते हुए नज़दीक चले आए थे। माँ आगे बढ़ गई थी, लेकिन यह लड़की नहीं, इसे तो उन लोगों ने पहले कभी नहीं देखा। कौन है ये माँ? इंद्रनील कमरे में बाहर से बाहर निकल आया। माँ के पास आकर उसने बहुत धीमी आवाज में पूछा, कौन है माँ? कौन कौन है? सुचिंता क्या कहे समझ नहीं पाई। कौन सा परिचय दे और देने को है भी क्या? सुचिंता मित्र की किस तरह के रिश्तेदार हो सकते हैं? यह यह सुशोभन मुखर्जी। यह लड़की सुचिता को ऐसे संकट में फंसाने के लिए क्यों चली आई? जाने क्या नाम है उसका। नाम नाम तो वाकई नहीं मालूम। पूछे क्या? फिलहाल सुशोभन ने ही संकट से मुक्त किया। इस लड़की का नाम पूछने की असुविधा के साथ ही इंद्रनील के प्रश्नों का जवाब देने की विपत्ति से भी। अपनी कन्या का हथेली पकड़कर डरे हुए उन्होंने पूछा, नीतू ये लोग कौन है, कौन है ये? नीता बहुत दिनों से सुशोभन से निपट रही थी, इसलिए ना वह दुखी होती थी ना परेशान। बड़ी सहजता से बोली, तुम्हारा भी अभी जवाब नहीं पिताजी, वाकई तुम भुलक्कड़ होते जा रहे हो। ये लोग सुचि बुआ के बेटे हैं। बेटे? सुचिंता के इतने बेटे? मेरी तो सिर्फ एक लड़की है। समझी सुचिंता, सिर्फ एक। जब इतनी सी थी तभी इसकी माँ मर गई थी, इसके बाद तो खैर सभी मर गए। ऐसी स्थिति में सुचिंता क्या अपने लड़कों से नजरें मिलाती और क्या वे लड़की की अनुपस्थिति से बेखबर हो जाती? शायद यही सुविधाजनक होगा, शायद इसलिए वे अत्यंत सहजता से बोली, वाह यह तो खूब रही, तुम सभी को मारे डाल रहे हो, या जो मैं हूँ क्या मैं मर गई हूँ? अरे हाँ हाँ, तुम तो जिंदा हो। सुशोभन आश्वस्त हुए। लगा सुचिंता के बेटे भी आश्वस्त हुए। उन्होंने सोचा माँ के कोई संबंधी होंगे, संबंध जरूर बहुत दूर का होगा, तभी इन लोगों ने इन्हें पहले कभी नहीं देखा न सुना। पूछा कुछ पागल वागल लगता है, लेकिन ये लोग यहाँ आए क्यों? क्या इन लोगों के यहाँ आने की बात थी? और इस बात को सिर्फ सुचिंता ही जानती थी। ताज्जुब है। और यह लड़की भी कब से सुचिंता के इतना करीब हो गई थी? नाम पूछने की असुविधा से सुशोभन ने मुक्ति दिला दी, इसलिए सहज होकर सुचिंता ने पूछा, इतनी सुबह तुम लोग किस गाड़ी से आई हो नीतू? नीता हंसती, उस दुर्भाग्य की कहानी को अब मत पूछिए बुआ, हम लोग क्या आ जाए या रात भर तो वेटिंग रूम में पड़े हैं। आखिर क्यों? क्या करती? आने की बात तो शाम सात बजे की थी, गाड़ी तीन घंटे लेट आई। उतनी रात को कहाँ मकान ढूंढती फिरती, यहाँ पहले कभी आई भी नहीं थी। ओह, तब तो कल रात तुम लोगों को काफ़ी परेशानी हुई होगी। नीतू अब झटपट नहा धोकर कुछ खा पी लो। सुशोभन तुम भी तो नहाओगे ना? अगर नीतू इजा, इजाज़त दे तो। सुशोभन ने कहा। हाँ बाबूजी तुम भी नहा लो, कल नींद अच्छी नहीं आई थी। बल को आवाज़ दी, वो बोला, बोलिए क्या है? जाओ के कुछ सामान ले आओ। क्या? जो भी मिले रसगुल्ला रसगुल्ला हो तो ले आना। रुपए दूँ? जी नहीं, मेरे पास है। सुबल तेजी से सीढ़ियाँ उतरने लगा। सहसा नीलांजन की तीखी झल्लाहट उसकी पीठ पर मुक्के जैसी आकर लगी। इनका इस तरह से बीच रास्ते में क्यों रखा गया है? इनको मतलब यह सूटकेस और बिस्तर बंद बीच रास्ते में क्यों है? क्या बुंगा गुंगा मकान बोलने लगा? मुखरित हो उठा, चंचल हो उठा। कुछ ही देर बाद सुचिंता के कमरे में नीलांजन ने प्रवेश किया। यह बात हम लोगों को पहले से बता देने में क्या नुकसान हो जाता माँ? यह तो तय था कि हम लोग मना नहीं करते। बेटे के इस अप्रत्याशित अभियोग से क्या सुचिंता के चौंकने की भारी थी या अपने का को आहत महसूस करना चाहिए था? इसी बात के लिए क्या वे सारे समय खुद को तैयार नहीं कर रही थी? क्या उन्होंने उन्होंने नीता के सामने सबसे पहले ही खुद असहज सवाल नहीं पूछा था, मेरे बेटे क्या सोचेंगे? वे बोली, तुम गलत समझ रहे नीलांजन, उनके आने का पता मुझे भी नहीं था। क्या एक विचित्र किस्म की अविश्वसनीय घटना नहीं लगती आपको? सुचिंता ने सिर उठाकर देखा, उसका सौम्य शिष्ट लड़का सहसा ना जाने कैसा अशिष्ट लगने लगा था। इसके बावजूद उन्होंने स्वयं को संयत रखा। दुनिया में ना जाने कितनी अविश्वसनीय घटनाएं घटती रहती हैं, इसको भी इसी तरह की घटना समझ लो। सुचिंता बोली, उनके तो दिमाग में भी कुछ गड़बड़ी लगती है। हाँ, मानसिक रोग है, दवा कराने के लिए कलकत्ता आए हैं, लुम्बिनी में दिखाना है, लेकिन यह मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इस काम के लिए इस मकान को क्यों चुना।
यह क्यों तो मेरे भी समझ में नहीं आ रहा। क्या वाकई तुम्हें समझ में नहीं आ रहा? यह कहकर सुचिंता को स्तब्ध करते हुए नीलांजन कमरे से बाहर निकल गया। इसके काफ़ी देर बाद जब नीता अपने पिता को लेकर बाहर चली गई, तब सुचिंता अपने सबसे बड़े लड़के के पास जाकर हाजिर हुई और बोली, सूचित के ही नीता अपने पिता को लेकर यहाँ चली आई, क्या तुम इस बात पर यकीन नहीं करते? निरुपम अपनी माँ की ओर देखकर बोला, यह बात क्या कह रही हो माँ? कहने की बात ही हुई है, ऐसा लगता है नीलांजन यकीन नहीं कर पा रहा है। वह मनी मन मुझसे नाराज हुआ सा लगता है। नाराज होने की क्या बात है इसमें? अगर मैं तुम लोगों को बिना बताए ऐसा कुछ करूं जो तुम लोगों के लिए असुविधाजनक हो तो वह जरूर नाराज होने को पर्याप्त कारण होगा। निरुपम निरुपम अपनी पुस्तकों में आंखें गड़ाते हुए बोला, तो अगर तुमने ऐसा नहीं किया है तो सारी बातें ही खत्म हो जाती है ना। सुचिंता ने अपने लड़के के झुके चेहरे की ओर देखा जिस पर परम निर्लिप्तता थी। जैसे अभी इसी वक्त अगर कोई उससे पूछ बैठे तुम लोगों के बीच में क्या बातें हो रही है तो वह बता भी नहीं पाएगा। बहुत सोच विचार कर कहेगा, क्या कहूँ, मुझे तो कुछ याद ही नहीं पड़ता। नीलांजन के व्यवहार से सुचिंता ने अपमानित सा महसूस किया था, लेकिन निरुपम का इस कदर उदासीनता भी क्या उसके लिए सुख और सम्मान की बात थी? इतनी उदासीनता भी भला किस काम की? इन कुछ ही घंटों में क्या सुचिंता का मन बदल गया था? क्या वे अनुपम कुटीर की इस उपलब्धि को भूल गई? वे कटु स्वर में बोली, लेकिन नीता को लेकर तुम्हारे मन में कोई सवाल नहीं उठ रहा? तुम कुछ जानना नहीं चाहते? वाह, मुझे जानने की क्या जरूरत है? जरूर कोई ऐसी बात हुई होगी जिस कारण बड़ी सहजता से यहाँ चली आई। क्या सुचिता अपने बेटे को इसकी कैफियत देने आई थी? कहती, नहीं रे, ऐसी कोई बात नहीं है, मन तो कभी नहीं, अपना स्वार्थवश यह दुस्साहस करके यहाँ चली आई। अपने पागल पिता के साथ नाते रिश्तेदारों के यहाँ जाने में संकोच हुआ होगा, इसलिए इस गैर रिश्तेदार के यहाँ उसने धावा बोल दिया। ये कहती है, देखो तो कितनी मुश्किल से हम लोगों को इस शांतिपूर्ण गृहस्थी में, लेकिन लेकिन वह यह सब नहीं कह पाई, बल्कि इससे उल्टी बात ही कह गई। अब जब तक यहाँ है आ ही गए हैं, उनके लिए कमरा तो खाली कर देना ही पड़ेगा।